Hello friends, tax filing school के इस video में आपका स्वागत है। दोस्तों ITR 1, ITR 2, ITR 4 का ऑनलाइन फॉर्म आ गया है। तीनों आईटीआर अभी आप फाइल कर सकते हो। आज डेट है फर्स्ट अप्रैल 2024, पहले दिन ही आईटीआर फॉर्म आ गए और जो बचे हुए हैं जल्द ही आ जाएंगे। लेकिन ध्यान दीजिएगा, आईटीआर फॉर्म आ गए इसका मतलब ये नहीं है कि आपको तुरंत ही आईटीआर फाइल कर देना है। आईटीआर फाइल करने से पहले आपको अपना एआईएस चेक कर लेना है। एआईएस में आपका सारा इनकम का डिटेल होता है, जो भी फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन आप करते हो एआईएस में आपको दिखाई दे जाता है, तो उससे रिलेटेड ही आपको आईटीआर भरना है। और फिलहाल आज की तारीख में तो एआईएस अभी आपका पूरा अपडेट हुआ नहीं होगा, तो इसलिए वेट कर लेना है। उसके अलावा 26 एएस भी आपको चेक कर लेना है कि क्या आपका टीडीएस अपडेट हो गया है या नहीं। मेजॉरिटी ऑफ केसेस में टीडीएस भी अभी अपडेट नहीं हुआ होगा। जैसे कि आप देख सकते हो हमारे केस में अभी भी 30 सितंबर 2023 तक का ही टीडीएस अपडेट हुआ है, जबकि यहाँ पर मार्च 2024 तक का टीडीएस अपडेट हुआ होना चाहिए। अदरवाइज जो भी आप टीडीएस क्लेम करोगे आईटीआर में वो एक्सेप्ट नहीं होगा या तो रॉन्ग एक्सेप्ट हो जाएगा। तो हो सकता है कि आपको टीडीएस कम आए या हो सकता है कि आपको डिमांड नोटिस भी आ जाए, तो इसलिए टीडीएस को पूरा अपडेट होने दीजिएगा, उसके बाद ही आपको आईटीआर फाइल करना है। इसमें कुछ समय लग जाएगा, ठीक है। फिलहाल इस video में क्विक डेमो हम बनाने वाले हैं itr 1 का old tax system के हिसाब से। अब भले ही video छोटा हो लेकिन इस video को देखकर आप अपना आईटीआर फाइल कर सकते हो, क्योंकि जो भी चेंजेस हुए हैं इस साल सबको कवर किया गया है और उसके अलावा स्टेप बाय स्टेप कैसे आईटीआर फाइल करना है वो भी कवर किया गया है। अब अगर आपको नए टैक्स सिस्टम के हिसाब से आईटीआर फाइल करना है तो उसका video भी हमने बनाया हुआ, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेकआउट कर लीजिएगा। इसके अलावा इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि डिटेल video भी हम अपने चैनल पर बनाते हैं फॉर्म नंबर 16 की मदद से, जो लेंथ में थोड़ा सा बड़ा होता है, तो उन वीडियोस का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नया प्लेलिस्ट आपको दिखाई दे जाएगा असेसमेंट ईयर 2024-25 का। फिलहाल लॉगिन करने के बाद इस तरीके से हम डैशबोर्ड पर आ जाते हैं। यहाँ पर फाइल नाउ का बटन है, इस पर क्लिक कर देना है। अब हमें असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करने का पेज आ जाता है। यहाँ पर असेसमेंट ईयर आप ड्रॉप डाउन से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद मोड ऑफ फाइलिंग में ऑनलाइन सेलेक्ट करिए और नीचे कंटिन्यू का बटन क्लिक कर दीजिए। अब इस तरीके से पेज आ जाएगा। To file a fresh income tax return start new filing पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको असेसी सेलेक्ट कर लेना है। ये सब कुछ पिछले साल जैसा ही है, ठीक है। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। फिर आईटीआर फॉर्म आपको सेलेक्ट कर लेना है। हम itr 1 सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद प्रोसीड विद itr 1 पर क्लिक करेंगे। Let's get started पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर रीजन हमें देना है, कौन से रीजन के कारण हम आईटीआर फाइल कर रहे हैं। हमारे केस में पहला वाला है, सेलेक्ट करेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। अब आगे बढ़ते ही इस तरीके से पॉपअप आ जाता है। यहाँ पर लिखा गया कि बहुत सारा डेटा आपका प्रीफिल्ड आएगा। प्रीफिल्ड कब आता है? जब एआईएस और 26 एस अपडेट हो तो, ठीक है, अदरवाइज ठीक से नहीं आएगा। ओके पर क्लिक कर देंगे। अब इस तरीके से हमें रिटर्न समरी दिखाई देता है। यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे टैब हैं। ये टैब पिछले साल जैसे ही है, कोई भी यहाँ पर बदलाव नहीं है, लेकिन अंदर जो इन्फॉर्मेशन है वहां पर चेंजेस हैं, ठीक है। सबसे पहले पर्सनल इन्फॉर्मेशन वाले टैब पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले हमें प्रोफाइल डिटेल दिखाई दे रहा है, उसके नीचे कॉन्टैक्ट डिटेल दिखाई दे रहा है। अगर कुछ रॉन्ग होगा तो एडिट कर सकते हैं। थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। नीचे आएंगे तो नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट यहाँ पर दिया गया है और ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप किस एम्प्लॉयमेंट में है वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग या प्राइवेट में है तो अदर्स आप सेलेक्ट कर सकते हो।
पेंशनर है तो उससे रिलेटेड भी यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। अगर salaried person नहीं है, पेंशनर भी नहीं है तो नॉट एप्लीकेबल पर भी क्लिक कर सकते हो, ठीक है। हम मान लेते हैं प्राइवेट सेक्टर है तो अदर्स पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद नीचे देखिए फाइल सेक्शन यहाँ पर दिया गया है, तो ड्यू डेट से पहले फाइल करते हो तो वन थर्टी नाइन वन दिखाई देगा, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल हमसे यहाँ पर पूछा जाता है, इसको ध्यान से आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर पूछा गया है कि क्या आप नए टैक्स सिस्टम से बाहर होना चाहते हैं। सवाल को यहाँ पर थोड़ा सा घुमा कर दिया गया है। सिंपल वर्ड में कहें तो हमसे पूछा गया है कि नया टैक्स सिस्टम चुनना है या पुराना। अगर नया टैक्स सिस्टम चुनना है तब आपको नो पर ही क्लिक रहने देना है, बट अगर पुराना टैक्स सिस्टम चुनना है तो आपको यस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप जो भी क्लिक करोगे आगे के सारे ऑप्शंस बदल जाएंगे, सैलरी से रिलेटेड, डिडक्शन से रिलेटेड, टैक्स कैलकुलेशन से रिलेटेड सारे ऑप्शन बदल जाएंगे, ठीक है। अब नया टैक्स सिस्टम आपके लिए अच्छा रहेगा या पुराना, ये कैलकुलेशन आपको पहले से ही कर लेना है। किस तरीके से किया जा सकता है इनकम टैक्स कैलकुलेटर का इस्तेमाल करके वीडियो ऑलरेडी हमने बनाया हुआ है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेकआउट कर लीजिएगा। हम old tax सिस्टम के हिसाब से आईटीआर प्रोसेस करने वाले हैं तो यहाँ पर यस सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर बैंक डिटेल हमें दिखाई दे रहा है, आपका बैंक खाता वैलिडेट होना चाहिए और रिफंड है तब तो होना ही चाहिए, पहले वैलिडेट कर लीजिएगा उसके बाद आईटीआर फाइल करना है। कैसे वैलिडेट करना है ऑलरेडी वीडियो हमने बनाया हुआ है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। हमारे केस में वैलिडेटेड है। नीचे आएंगे, अब यहाँ पर कंफर्म का बटन है, इस पर क्लिक कर देंगे। कंफर्म पर क्लिक करते ही फिर से हम रिटर्न समरी के पेज पर आ गए हैं। पर्सनल इन्फॉर्मेशन का टैब कंप्लीट हो गया है, उसके नीचे ग्रॉस टोटल इनकम का टैब है, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही क्वेश्चनियर आ जाता है सैलरी इनकम से रिलेटेड, इसको आप स्किप कर सकते हो, सारे ऑप्शन आपको आगे भी मिलेंगे, ठीक है। अब इनकम डिटेल इंटर करने का पेज आ जाता है। Salary income, house property income और अदर सोर्स का इनकम आप दिखा सकते हो। उसके अलावा एग्जेम्प्ट इनकम भी आप दिखा सकते हो। सबसे पहले सैलरी इनकम कैसे भरना है वो हम बता देते हैं। अगर डेटा प्रीफिल्ड यहाँ पर आएगा और सही है तब तो आपको कुछ भी नहीं करना है, बट डेटा यहाँ पर प्रीफिल्ड आ रहा है और रॉन्ग है या तो बिल्कुल नहीं आ रहा है तब आप एडिट पर क्लिक कर सकते हो। एडिट पर क्लिक करते ही सैलरी डिटेल इंटर करने का पेज आ जाता है। यहाँ पर आप सैलरी डिटेल इंटर कर सकते हो फॉर्म नंबर 16 के हिसाब से। एक डेमो अमाउंट हम यहाँ पर इंटर कर देते हैं। उसके बाद देखिए सेक्शन 17(2 का परक्विजिट का वैल्यू है तो आप यहाँ पर इंटर कर सकते हो। प्रॉफिट इन ऑफ सैलरी है सेक्शन 17(3 का, तो आप उसको यहाँ पर इंटर कर सकते हो। जो भी डिटेल आप भरते हो फॉर्म नंबर 16 के हिसाब से होना चाहिए और वो डिटेल एआईएस से मैच भी होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर अगर आप कोई रिटायरमेंट बेनिफिट अकाउंट मेंटेन करते हो नोटिफाइड कंट्री में, कौन सा नोटिफाइड कंट्री है ये देखिए ड्रॉप डाउन में दिया गया है, तो इन कंट्री में अगर कोई रिटायरमेंट बेनिफिट अकाउंट है तो सिलेक्ट कर लीजिएगा और अमाउंट इंटर कर दीजिएगा, ठीक है। हमारे केस में नहीं है तो इसको हम छोड़ देंगे। उसके बाद नीचे आएंगे तो कोई एग्जेम्प्ट अलाउंस आपके केस में है तो उसको आपको यहाँ पर दिखा देना है। देखिए यहाँ पर ड्रॉप डाउन दिया गया है, बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, चेकआउट कर लीजिएगा, जो आपके लिए एप्लीकेबल होगा आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि एच का आपको एग्जेम्पशन लेना है तो इसको सेलेक्ट करिए सेक्शन 10 13 ए और उसका अमाउंट आप यहाँ पर इंटर कर दीजिए। अमाउंट इंटर करने के बाद देखिए दूसरा कोई भी एग्जेम्पशन है तो ऐड अनदर पर क्लिक करिए, ड्रॉप डाउन आ जाएगा, नेचर सेलेक्ट कर लीजिएगा, उसके बाद अमाउंट इंटर कर दीजिएगा। ध्यान देना जो old tax सिस्टम है उसमें आप बहुत सारे एग्जेम्पशन का बेनिफिट ले सकते हो सैलरी में से। अगर नया टैक्स सिस्टम चुनते हो तो वहां पर लिमिटेड ऑप्शन आपको मिलते हैं। उसके बाद अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर डिडक्शन का बेनिफिट हमें मिल जाता है फिफ्टी थाउजेंड का। इंटरटेनमेंट अलाउंस हम क्लेम नहीं कर सकते क्योंकि गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है। गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए ये वाला ऑप्शन भी अवेलेबल होता है। प्रोफेशनल टैक्स का भी आप क्लेम ले सकते हो। तो यहाँ पर अमाउंट हमने इंटर कर दिया हुआ है। जो फाइनल अमाउंट आया है सैलरी का यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है। नीचे सेव का बटन है, इस पे हमें क्लिक कर देना है। सेव के बटन पर क्लिक करते ही आप देख सकते हो इनकम फ्रॉम सैलरी का डिटेल फीड हो गया है। नीचे आएंगे इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी का डिटेल अगर आपको फीड करना है तो add edit detail of breakup पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको टाइप ऑफ हाउस प्रॉपर्टी पूछा जाता है। अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड है, let out है या डीम्ड let out है, जो भी आपके लिए एप्लीकेबल होगा सेलेक्ट कर लीजिएगा। मान लेते हैं कि सेल्फ ऑक्यूपाइड है और होम लोन हमने लिया हुआ है, इंटरेस्ट का हम बेनिफिट लेना चाहते हैं तो interest payable on borrowed capital ये वाले बॉक्स में आपको इंटरेस्ट का अमाउंट इंटर करना है, तो मैक्सिमम दो लाख तक का बेनिफिट ले सकते हो। और ये फैसिलिटी सिर्फ old tax सिस्टम में ही अवेलेबल है, नए टैक्स सिस्टम में इसका बेनिफिट आप नहीं ले सकते हो। डिटेल इंटर करने के बाद नीचे ऐड का बटन है, उस पर क्लिक कर दो और फिर से इनकम डिटेल का पेज आ गया है। सैलरी का डिटेल हमें दिखाई दे रहा है, हाउस प्रॉपर्टी का डिटेल भी अब यहाँ पर भर गया है। अब नीचे आएंगे, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स है, ऐड अनदर पर क्लिक करेंगे तो इसका भी क्वेश्चनियर आ जाएगा। आप यहाँ पर डायरेक्टली अमाउंट इंटर कर सकते हो, ठीक है, जो भी आपके लिए एप्लीकेबल होगा, या अदरवाइज आप इसको स्किप भी कर सकते हो। सारे ऑप्शन आपको आगे भी मिल जाते हैं। देखिए इस तरीके से पेज आ जाएगा। नेचर ऑफ इनकम में आपको जो भी एप्लीकेबल होगा सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि सेविंग बैंक अकाउंट का इंटरेस्ट है तो सेलेक्ट करिए, अमाउंट इंटर कर दीजिए इस तरीके से और फिर ऐड पर क्लिक कर दीजिएगा, जो भी आपके लिए एप्लीकेबल होगा, ठीक है। डिविडेंड अगर आप सेलेक्ट करते हो तो यहाँ पर आपको ब्रेकअप भी देना पड़ेगा, कौन से पीरियड में कितना डिविडेंड रिसीव हुआ है आपको यहाँ पर मेंशन करना है और उसके बाद नीचे ऐड का बटन है उस पर क्लिक कर देना है। इनकम डिटेल्स वाले पेज पर फिर से आ गए हैं। इनकम फ्रॉम अदर सोर्स का अगर दूसरा भी कोई ऑप्शन है तो ऐड अनदर पर क्लिक करके उसको भी आप ऐड कर सकते हो। जैसे कि मान लो कि सेविंग बैंक अकाउंट का इंटरेस्ट है तो सेलेक्ट करो, अमाउंट इंटर कर दो और ऐड पर क्लिक कर दो, ठीक है, तो वो भी ऐड हो जाएगा। मान लेते हैं कि हमारे केस में सिर्फ डिविडेंड ही है तो हम कैंसिल कर देते हैं इसको और फिर से verify your income source detail का पेज आ गया है। यहाँ पर सैलरी, हाउस प्रॉपर्टी और अदर सोर्स का डिटेल इंटर हो गया है। नीचे आएंगे तो अगर कोई एग्जेम्प्ट इनकम है तो रिपोर्टिंग पर्पस के लिए उसको भी आप दिखा दो, उसके ऊपर टैक्स तो नहीं लगेगा। बहुत बार ऐसा होता है कि आपको कोई एग्जेम्प्ट इनकम रिसीव होता है लेकिन आप रिपोर्ट नहीं करते हो तो उससे रिलेटेड नोटिस आ जाता है, तो नोटिस आए उससे अच्छा है कि आप रिपोर्ट कर दो। ऐड अनदर पर क्लिक करोगे तो ड्रॉप डाउन आ जाएगा। मान लो कि आपको एल आई सी से कोई अमाउंट आया हुआ है तो सेलेक्ट कर लो और अमाउंट आप इंटर कर दो। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, जो भी आपके लिए एप्लीकेबल होगा सेलेक्ट कर लीजिएगा और अमाउंट इंटर कर दीजिएगा और उसके बाद नीचे ऐड का बटन है, क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इनकम सोर्स वाले पेज पर आ गए हैं और एग्जेम्प्ट इनकम भी यहाँ पर ऐड हो गया है। अब सारा इनकम का डिटेल हमने ऐड कर दिया हुआ है। अब नीचे कंफर्म का बटन है, इस पर हमें क्लिक कर देना है। फिर से रिटर्न समरी वाले पेज पर हम आ गए हैं। ग्रॉस टोटल इनकम हमारा कंप्लीट हो गया है। अब नीचे टोटल डिडक्शन का ऑप्शन हमें दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे हमने क्लिक किया, यहाँ पर डिडक्शन के बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं क्वेश्चनियर के फॉर्म में। आप चाहो तो डायरेक्टली यहाँ से भी भर सकते हो या तो चाहो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। सारे ऑप्शन आपको आगे भी दिखाई देंगे। यहाँ नीचे स्किप द क्वेश्चंस का ऑप्शन है, क्लिक करिए और आपको एक नया पेज आ जाएगा। इस नए पेज पर सारे डिडक्शन के ऑप्शन अवेलेबल हैं। जो भी आपके लिए एप्लीकेबल होगा आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे मान लीजिए कि मेडिकल इंश्योरेंस का आपको क्लेम लेना है एटीडी में, तो ऐड एटीडी पर क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई दे जाता है। अगर आप खुद के लिए लेना चाहते हो तो यहाँ पर आपको बताना होता है कि आप सीनियर सिटीजन हो या नहीं, और हेल्थ इंश्योरेंस का अमाउंट आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। अमाउंट इंटर करने के बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे तो पेरेंट्स के लिए भी हमें यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है। पेरेंट्स के लिए हेल्थ इंश्योरेंस लिया हुआ या मेडिकल एक्सपेंडिचर किया हुआ है आप यहाँ पर दिखा सकते हो। सबसे पहले आपको बताना है कि पेरेंट्स सीनियर सिटीजन है या नहीं, और उसके बाद देखिए यहाँ पर आप अमाउंट इंटर कर सकते हो। अमाउंट इंटर करने के बाद आप ऐड पर क्लिक कर दीजिए। ऐड पर क्लिक करते ही डिडक्शन का पेज आ गया है। आप देख सकते हो सेक्शन एटीडी यहाँ पर ऐड हो गया है। उसके अलावा बहुत सारे और भी डिडक्शन है, यहाँ पर हमें लिमिटेड दिखाई दे रहा है, लेकिन नीचे यहाँ शो ऑल डिडक्शन पर जब आप क्लिक करोगे तो बहुत सारे और भी ऑप्शन आ जाएंगे और सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन एटीसी भी यहाँ पर आपको दिखाई देता है। एटीसी के अलावा भी आप देख सकते हो बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। जिसका भी आपको डिडक्शन क्लेम करना है उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे हम एटीसी सेलेक्ट करते हैं और नीचे जाएंगे, ऐड पर क्लिक कर देंगे। अब इस तरीके से अमाउंट इंटर करने का पेज आ गया है। मैक्सिमम डेढ़ लाख तक का बेनिफिट हम एटीसी में ले सकते हैं। अमाउंट इंटर करने के बाद नीचे ऐड का बटन है, इस पर क्लिक कर देंगे। बहुत बार वार्निंग हमें दिखाई देता है क्योंकि एआईएस में या 26 एएस में अभी सही डिटेल दिखाई नहीं दे रहा, तो ये मैच नहीं होता है। जब मैच नहीं होगा तो वार्निंग आता है, लेकिन अगर आप सही अमाउंट इंटर कर रहे हो तब चिंता की कोई बात नहीं है, वार्निंग को आप इग्नोर कर सकते हो, ठीक है। अमाउंट इंटर कर दो, ऐड का बटन है, इस पर क्लिक कर दो तो एटीसी भी ऐड हो जाएगा। एटीडी एटीसी दोनों हमने ऐड कर दिया हुआ है। उसी तरीके से दूसरा कुछ होगा तो आप ऐड कर दीजिएगा। ऐड करने के बाद नीचे कंफर्म का बटन है, देखिए यहाँ पर भी वार्निंग दिखाई दे रहा है, लेकिन डिटेल आपका अगर सही है तो इग्नोर कर सकते हो, ठीक है। बाद में कंफर्म का बटन है, इस पर क्लिक कर दो। क्लिक करते ही फिर से रिटर्न समरी के पेज पर आ गए हैं। टोटल डिडक्शन भी हमारा कंप्लीट हो गया है। अब नीचे टैक्स पेड का हमें ऑप्शन दिखाई देता है, इस पर हम क्लिक करेंगे। कोई भी टीडीएस अगर आपका सैलरी पर डिडक्ट हुआ है तो पहले वाले रो में दिखाई देगा। शो डिटेल पर क्लिक करोगे तो टीडीएस का डिटेल आ जाएगा। मान लो अगर 26 एएस में तो टीडीएस का डिटेल दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है, तो आप ऐड अनादर पर क्लिक करके मैनुअली भी ऐड कर सकते हो। बट ध्यान देना 26 में दिखाई देना चाहिए, अदरवाइज मैनुअल आप ऐड करोगे तो रिजेक्ट हो जाएगा। सैलरी के अलावा दूसरा कोई इनकम है उस पर अगर टीडीएस डिडक्ट हुआ है तो उसका टीडीएस यहाँ पर सेकेंड रो में आपको दिखाई देगा, ठीक है। उसके बाद आप देख लीजिएगा यहाँ पर भी बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। कोई भी आपने advance tax, self assessment tax pay किया हुआ है तो उसका अमाउंट आपको नीचे वाले रो में दिखाई देगा। चेकआउट कर लीजिएगा कि सब कुछ सही है या नहीं, ठीक है। मान लेते हैं कि हमारे केस में सब कुछ बिल्कुल सही है। अब नीचे कंफर्म का बटन है, इस पर हमें क्लिक कर देना है। फिर से रिटर्न समरी के पेज पर हम आ गए हैं। टैक्स पेड भी हमारा कंप्लीट हो गया है। अब नीचे आएंगे, टोटल टैक्स लायबिलिटी का हमें टैब दिखाई देता है, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही टैक्स लायबिलिटी डिटेल का पेज आ गया है। सबसे ऊपर हमें कंप्यूटेशन दिखाई दे रहा है, हमारा टोटल इनकम, टोटल डिडक्शन हमें दिखाई दे रहा है। फिर जो टैक्सेबल इनकम बचता है वो भी हमें दिखाई दे रहा है। ध्यान दीजिएगा, जो टैक्स का कंप्यूटेशन होता है वो हमें यहाँ शो कैलकुलेशन में दिखाई देता है। अगर आप old tax सिस्टम चुनते हो तो ढाई लाख तक की इनकम पर टैक्स नहीं लगेगा, उसके ऊपर जो ब्रैकेट दिया गया है स्लैब रेट, उस हिसाब से टैक्स लगेगा। और अगर इनकम आपका पाँच लाख से कम है तो रिबेट मिल जाएगा सेक्शन 87 ए का। अगर नया टैक्स सिस्टम चुनते हो तो वहां पर बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट तीन लाख का है और रिबेट वहां पर सात लाख तक की इनकम पर आपको मिल जाएगा, लेकिन वहां पर बहुत सारे डिडक्शन और एग्जेम्पशन का बेनिफिट आप नहीं ले सकते हो, जैसे कि होम लोन का इंटरेस्ट हो गया, एटीसी का डिडक्शन हो गया, एटीडी का डिडक्शन हो गया, वो सब आप नए टैक्स सिस्टम में नहीं ले सकते हो, पुराने में आप ले सकते हो। तो जो भी आपके लिए बेनिफिशियल होगा वो आप पहले से ही कैलकुलेट करके देख लीजिएगा, उसके बाद आपको आईटीआर फॉर्म भरना है, ठीक है। उसके बाद नीचे आओगे, सेक्शन 89 का रिलीफ लेना है। मान लो कि कोई सैलरी आपको एडवांस में मिला हुआ है या एरियर मिला हुआ है तो उसका आप रिलीफ लेना चाहते हो तो अमाउंट आप यहाँ पर इंटर कर सकते हो। हमने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है कैसे कैलकुलेट करना है रिलीफ और कैसे फॉर्म नंबर टेन ही आपको भरना है ताकि आपको बेनिफिट मिल सके। तो लिंक उसका नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेकआउट कर लीजिएगा। उसके अलावा इंटरेस्ट वगैरह भी आपको लग सकता है अगर टैक्स लायबिलिटी होगा तो ऑटोमेटिकली ये सब कैलकुलेट हो जाता है, आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। नीचे आएंगे तो जो भी टैक्स लायबिलिटी होगा, रिफंड होगा, सब कुछ यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। सब कुछ चेकआउट करने के बाद नीचे कंफर्म का बटन है, इस पर क्लिक कर देना है। फिर से रिटर्न समरी के पेज पर आ गए हैं। टोटल टैक्स लायबिलिटी का टैब भी कंप्लीट हो गया है। अब नीचे प्रोसीड का बटन है, इस पर हमें क्लिक करना है। इस तरीके से पेज आ जाता है। यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है कि हम रिफंड के लिए एलिजिबल है। अगर आपका टैक्स लायबिलिटी बनेगा तो यहाँ पर टैक्स लायबिलिटी दिखाई देगा। यहाँ पर इनकम का कैलकुलेशन है, टैक्स का कैलकुलेशन है और आखिरी में टैक्स पेबल है या रिफंड है दिखाई दे जाता है। ध्यान दीजिएगा, हमने डेमो बनाया हुआ है क्योंकि अभी तक डिटेल हमारा अपडेट हुआ नहीं है, तो आईटीआर तो हम फाइल करने वाले नहीं है, लेकिन स्टेप सारे मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। ये चेक करने के बाद नीचे प्रीव्यू रिटर्न का बटन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से पेज आ जाएगा। इसके आगे का सारा प्रोसेस पिछले साल जैसा ही है, कुछ भी चेंजेस नहीं है, ठीक है। इस बॉक्स पर क्लिक करना है, फिर स्क्रॉल करके नीचे जाना है, फिर प्रोसीड टू प्रीव्यू पर क्लिक करना है। अब इस तरीके से आईटीआर फॉर्म आ जाता है। जो भी डिटेल आपने भरा हुआ है सब कुछ दिखाई दे जाएगा। इसको चेकआउट कर लीजिएगा। चेकआउट करने के बाद एकदम नीचे जाना है। अब यहाँ पर प्रोसीड टू वैलिडेशन पर क्लिक करना है। वैलिडेशन आप देख सकते हो सक्सेसफुल हो गया है, कोई भी एरर नहीं है।
अब वेरिफिकेशन के लिए आपको प्रोसेस करना है। अब इस तरीके से कंप्लीट योर वेरिफिकेशन का पेज आ गया है। ध्यान देना वेरिफिकेशन बहुत ज्यादा जरूरी है, उसके बाद ही प्रोसेस स्टार्ट होता है। तो आप तुरंत भी वेरीफाई कर सकते हो या बाद में भी। अगर e verify later, verify your ITR five का इस्तेमाल करते हो तब आपको 30 दिन के अंदर ही अपना वेरिफिकेशन कंप्लीट करना है, ठीक है। सबसे बेस्ट है आप तुरंत कर लो। ई वेरीफाई नाउ पर क्लिक करो और नीचे कंटिन्यू का बटन है, क्लिक कर दो। अब यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे मेथड आ गए हैं, जो मेथड आपके लिए सुटेबल होगा सेलेक्ट कर लीजिएगा। हमारे केस में पहला वाला सुटेबल है, सेलेक्ट करेंगे और नीचे कंटिन्यू का बटन है, क्लिक करेंगे। इस तरीके से पॉपअप मैसेज आ गया है। वन टाइम ओटीपी भेजा जाएगा आधार रजिस्टर मोबाइल नंबर पर। I agree पर हम क्लिक करेंगे और जनरेट आधार ओटीपी पर क्लिक करेंगे। इस तरीके से ओटीपी इंटर करने का पेज आ जाता है। ओटीपी इंटर कर देंगे जल्दी से, जो कि हमारे आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आया हुआ है। और उसके बाद नीचे वैलिडेट का बटन है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। वैलिडेट पर क्लिक करते ही इस तरीके से कंफर्मेशन का पॉपअप मैसेज आ जाता है। नीचे आपको सबमिट का बटन दिखाई देता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करते ही इस तरीके से आपको स्क्रीन आ जाता है। आपका आईटीआर सबमिट हो गया है और ई वेरीफाई भी हो गया है। अब आपका प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा और जैसे ही प्रोसेस खत्म होगा रिफंड आपके बैंक खाते में आ जाएगा। नीचे आपको डाउनलोड रिसिप्ट का बटन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करके आप आईटीआर कॉपी डाउनलोड कर सकते हो। तो इस तरीके से आप अपना आईटीआर फाइल कर सकते हो। अभी हमने आईटीआर फाइल नहीं किया हुआ है, लेकिन पूरा स्टेप्स आपको बता दिया हुआ है A to Z. Income tax से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियोज हमारे प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। प्लेलिस्ट आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, चेकआउट कर लीजिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। धन्यवाद।